गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। वेलकम करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel polytechnic libre learning में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो कुछ विशेष है, अलग है, लेकिन वो छात्र छात्राओं के हित को देखते हुए, उनके जो इंटरेस्ट हैं उनको देखते हुए ये मैंने बनाने का निर्णय लिया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि नया वर्ष स्टार्ट हो गया 2022, तो कुछ हर व्यक्ति कुछ ना कुछ रिजोल्यूशन लेता है, कुछ मन मन में मानता है कि नहीं मैं इस साल ये करूँगा, कुछ क्रिएटिव कार्य करूँगा। तो मैं ऐसा मानता हूँ कि प्रत्येक छात्र को कुछ ना कुछ क्रिएटिव कार्य ज़रूर करना चाहिए। और नया वर्ष शुरू हो गया है और तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है कि नए न्यू ईयर में आप अपना स्वयं का यूट्यूब चैनल बनाएं। तो बच्चों, क्रिएटिविटी की कोई सीमा नहीं होती है। आप polytechnic के या बीटेक के जो छात्र होते हैं, engineering करते हैं या कोई नॉन engineering स्टूडेंट्स भी हैं, क्रिएटिविटी के कोई सीमा नहीं होता, कोई उसका बाउंडेशन नहीं होता। कोई भी व्यक्ति क्रिएटिव बन सकता है, क्रिएटिविटी किसी के भी अंदर आ सकती है। तो उन्हीं में से बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में जिज्ञासाएं आती होंगी कि सब लोग यूट्यूब चैनल बना रहे हैं, अपना वीडियो अपलोड करते हैं। हो सकता है आपके मन में भी कभी ऐसा आया हो कि हम भी यूट्यूब चैनल बनाएँ, लेकिन आपको लगता हो कि रिसोर्सेज हमारे पास क्या हैं, हमारे पास तो वीडियो कैमरा नहीं है, हमारे पास कोई ए, अलग से वो नहीं है, कोई हेल्प करने वाला नहीं है, हम कैसे बनाएंगे, कैसे करेंगे। तो इन्हीं सब समस्याओं को ध्यान में रख करके आज का मैंने ये वीडियो बनाया है। और मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपके पास आपका अपना मोबाइल है। मोबाइल जनरली एंड्रॉयड फ़ोन सभी के पास होता है। तो उस एंड्रॉयड फ़ोन की सहायता से सिर्फ आप एक ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और उस ऐप से आप अपनी शुरुआत कर दीजिए यूट्यूब चैनल बना करके वीडियो अपलोड करने की प्रोसेस का। तो बच्चों, ये जो ऐप है बिल्कुल फ्री है और बहुत अच्छा ऐप है, मैं स्वयं यूज करता हूँ, इसीलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। इससे आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के साथ साथ अगर कोई वीडियो अपने मोबाइल से आप शूट करते हैं या रिकॉर्ड करते हैं तो आप उसकी एडिटिंग भी कर सकते हैं और इसमें एचडी क्वालिटी के वीडियो आप ए, सीधे यूट्यूब पर डायरेक्ट अपलोड कर सकते हैं। इसमें कोई भी आपको पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप प्लीज़ ये मत कहिएगा कि सर मोबाइल में तो पैसा खर्च होगा या जो हम डेटा डलवाते हैं तो वो तो खर्च होगा। तो बच्चों, डेटा तो आपको वैसे ही डलवाना है, आप जानते हैं ऑनलाइन पढ़ाई चल रही है, सब यूज़ करते हैं और मोबाइल तो आप मान के चल रहे हैं कि सबके पास होता ही है और अच्छा मोबाइल होता है, आठ दस हज़ार ग्यारह हज़ार के मोबाइल में भी आज के समय में अच्छा कैमरा मिल जाता है जो कि आपकी एच डी क्वालिटी की वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए पर्याप्त होता है। तो इन्हीं सब बातों पे चर्चा करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं कि उस ऐप का नाम क्या है और आखिर ये हम कैसे उसकी शुरुआत करें, कौन-कौन से उसके फीचर्स हैं, इन्हीं सब बातों पे हम चर्चा कर लेते हैं। बच्चों, मैं आपको बता दूं कि जब मैंने शुरुआत किया था 2020 में मैंने जब लॉकडाउन लगा था तो मेरे मन में भी ये आया था प्रश्न कि चलिए मैं भी अपना यूट्यूब चैनल बनाऊँ। तो यूट्यूब चैनल 2020 में जब लॉकडाउन लगा था, आपको याद होगा मैंने बना तो लिया था, लेकिन सिर्फ ये ऐप की जानकारी ना हो पाने के कारण कि मुझे लगा कभी कि लैपटॉप पे बहुत अच्छा रहता है, कंप्यूटर पर करें, या मैं सोचता था कि इसमें यू चैनल मुझे बनाना है तो इस पर मैं कैसे करूँ, मोबाइल में क्या आसानी से हो, तो मैं सर्च काफ़ी करता रहता था। लेकिन काफ़ी सारे ऐप्स आते थे, इतने सारे नेट पे आप सर्च करिए तो इतना कन्फ्यूजन हो जाता था कि कुछ लगता था कि समझ में नहीं आ रहा है क्या करें। तो उन्हीं सब समस्याओं को मैं अपने से अपने जोड़ के देखता हूं तो 2020 से लेकर के 2021 तक मान के चलिए चैनल बनाने के बाद 2021 तक मैं नहीं समझ पाया कि कैसे एडिटिंग करें, कैसे वीडियो बनाएं और कैसे यूट्यूब चैनल में सीधे उसको अपलोड कर दें। 2021 में मैं एक लगातार जब खोजता रहता था, देखता रहता था, तो एक ऐप के बारे में पता चला। उसके बाद मैंने शुरुआत किया और काफ़ी वीडियो बनाए मैंने, अच्छे वीडियो बनाए जो बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल हैं, छात्र छात्राएं बहुत उसको देखते हैं, तारीफ़ करते हैं। तो ये सब परेशानी आपको ना हो, इन्हीं सब बातों को भी मैंने ध्यान में रखा है और इसीलिए मैं ये वीडियो आज का आप लोगों के लिए बनाया हूँ। तो आपने कभी देखा होगा कि यूट्यूब कोई भी मोबाइल आपके पास है, आप अपना स्वयं का वीडियो बना सकते हैं, शूट कर सकते हैं, आप सामने का वीडियो शूट कर सकते हैं, कुछ भी आप पढ़ाया हुआ आप, आप स्वयं से पढ़ा करके देखिए, अपनी कॉपी में लिखा हुआ है उसको पढ़ाते जाइए, उसको शूट कर लीजिए। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, क्रिएटिविटी की कोई सीमा नहीं है। तो इसी के तारतम्य में जो ऐप है, फ्री ऐप है, इसकी जो खास बात है, अब आप कहेंगे कि सर काइन मास्टर भी होता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स यूज करते हैं, दूसरे कुछ और ऐप भी हैं जिनका नाम आपने ज़्यादातर सुना होगा, लेकिन बच्चों जब उनका फ्री वर्जन आप यूज़ करेंगे तो आप देखिए काइन मास्टर काइन मास्टर का जो लोगो है वो साइड में बना हुआ आएगा, यानी कि उनका जो इस तरीके का जो फ्री वाला जब आप ऐप यूज करते हैं तो इस तरीके की जो प्रॉब्लम उनका स्वयं का लोगो लगा मिल जाएगा या फिर कोई और चीज़ उसमें लिखी हुई मिल जाएगी, तो या नाम लिखा होगा सॉफ्टवेयर का, और जो क्वालिटी आपको मिलेगी वीडियो की तो हो सकता है सेवन ट्वेंटी तक का आपको क्वालिटी मिले। तो इसमें बच्चों ये है कि आपको कोई भी इसमें आपको लोगो या उसमें जो भी आपका इस तरीके की चीज़ें होती हैं, नाम लिखा हुआ या कुछ भी, तो वो नहीं दिखेगा। और एच डी क्वालिटी में आप टेन एट्टी तक के एच डी क्वालिटी की वीडियो आप इसमें अपने बना करके सीधे आप अपलोड कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो इस सॉफ्टवेयर का नाम है बच्चों एक्स रिकॉर्डर, ये देखिए लिखा हुआ एक्स और R E C O R D E R. आपको जाना है अपने उस पर और तुरंत जैसे ही आप सर्च करेंगे एक्स रिकॉर्डर तो इस तरीके से आपका ये खुल जाएगा। तो गूगल प्ले स्टोर पर आप जाइए, एक्स रिकॉर्डर टाइप करिए, ये यहाँ पे देखिए ये सिंबल है इसका, यहाँ पर कंपनी का नाम लिखा है, ओपन लिखा होगा चूँकि मैंने इंस्टॉल कर रखा है, यदि आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो इंस्टॉल का आएगा, इंस्टॉल का। ये देखिए इसके जो डाउनलोड्स हैं ये देखिए टेन करोड़ से ज़्यादा हैं। तो ये ज़रूर ये अच्छा ऐप होगा, दस करोड़ से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड कर रखा है और मैंने देखा है कि मैक्सिमम लोग इसको यूज़ भी करते हैं। इसकी रेटिंग भी बहुत अच्छी है, फोर पॉइंट सिक्स की है।
तो ये बच्चों ये ऐप है, सबसे पहले आपको इंस्टॉल कर लेना है। अब आगे मैं बात करता हूँ क्या-क्या इसके फीचर्स हैं, आपको कैसे इसको यूज़ करना है। ये देखिए, ये मैं जैसे वीडियो बनाता हूँ तो ये मैंने एक, ए, जो आपकी पीडीएफ है या वर्ड फाइल आप कह लीजिए, या मैं पावर पॉइंट स्लाइड भी बना सकता हूँ, तो उसमें पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना करके भी मैं वीडियो बनाता हूँ, आपने देखा होगा। तो देखिए जैसे लिखा हुआ है तो मुझे कुछ समझाना है, मैं समझा रहा हूँ, मैंने लिखा स्क्रीन पर बता रहा हूँ, तो मेरी देखिए यहाँ पर फ़ोटो भी आ रही है, ये देखिए ये फ़ोटो आ रही है। तो आप भी चाहते होंगे कि आपकी फ़ोटो आए, आप पढ़ाते हुए देखें कुछ भी। अब ये जो मैंने कंप्यूटर से टाइप करके लिखा है, आप हाथ से भी लिख सकते हैं, आपके खुद के नोट्स होंगे, आप स्कैन कर लीजिए, स्क्रीन पर ले आइए, आपकी फ़ोटो ऐसी आ जाए। और आपको इस तरीके से यदि पेंट ब्रश मिल जाए, देखिए ये यहाँ पर ये ऑप्शन है, ये वाला देखिए, ये ये दिख रहा है, तो ये ब्रश है। देखिए मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, खिंचा दे रहा हूँ, कुछ भी बना दे रहा हूँ, जो मेरा मन है मैं समझा दे रहा हूँ, या कोई आपको सिंबल बनाना है, देखिए ये ऐसे, ये देखिए कुछ सर्कल बनाना है, देखिए सर्कल आप इस तरह से बना दिया, कलर आप चेंज कर सकते हैं, कोई आपको एरो का साइन दिखाना है, देखिए ये, ये देखिए, या फिर ऐसे तो आप उसको दिखा सकते हैं, इरेज कर सकते हैं, बैक कर सकते हैं, कोई भी कलर पैलेट चूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये सारे ऑप्शन आते हैं। तो मुझसे एक दो बार स्टूडेंट्स ने पूछा भी कि सर आप जब वीडियो बनाते हैं तो उसमें कैसे ये ब्रश आता है, कैसे आपकी फ़ोटो दिखाई देती है, कैसे हम उसको बता सकते हैं। तो बच्चों इसमें सीधे मोबाइल अपने सामने रखिए, इस ऐप को ओपन करिए, उसमें आप इस सेटिंग में इसको अपना जो सेल्फी है कैमरा ऑन कर लीजिए फ्रंट वाला, तो आपकी फ़ोटो आ जाएगी। ये इस तरीके से आप ये साइड में आता है, ब्रश का इस पर क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा, क्रॉस कर देंगे तो हट जाएगा। तो जब भी आपको कुछ बताना समझाना है आप उसको पढ़ते हुए बना सकते हैं। तो ये जो मेथड है वीडियो रिकॉर्डिंग का, इसको कहते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग। और ये जो सॉफ्टवेयर होता है वो कहलाता है स्क्रीन रिकॉर्डर। कहने का मतलब ये है कि आपकी स्क्रीन पर जो कुछ भी दिखाई दे रहा होगा या जो कुछ भी होगा वो ये सॉफ्टवेयर वो सारा चीज़ रिकॉर्ड कर लेगा। ठीक है बच्चों, तो ये आप समझ गए होंगे कि आप कोई भी चीज़ लिखी हुई हाथ से हो, चाहे टाइप की हुई हो, चाहे कोई इमेज हो, चाहे कोई वीडियो हो, आप उसको सामने रख करके उसको स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसमें समझा सकते हैं किसी भी बात को। अब ये देखिए इसका इंटरफेस है एक्स रिकॉर्डर का। आप देखिए इसमें काफ़ी चीज़ें आप कर सकते हैं, जैसे कि इसमें चार चीज़ें अभी आप सामने देख पा रहे हैं। एक तो देखिए ये एडिट वीडियो का है, यानी कोई वीडियो आपने रिकॉर्ड कर लिया है अपने मोबाइल से, मान लीजिए जैसे हम शूट करते हैं, फ़ोटो खींचते हैं, वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, तो एडिट वीडियो का है। और दूसरा है आपका एडिट फ़ोटो का, यानी फ़ोटो भी आप एडिटिंग इसमें कर सकते हैं, तो या, या फिर फ़ोटो और वीडियो को आप मर्ज कर सकते हैं। तो तीसरा ऑप्शन आपके पास मिल गया ये वाला, मर्ज वीडियो एंड फ़ोटो। कई बार आपने देखा होगा कि वीडियो मैंने बनाया तीस तीन सेकंड या ज़्यादा सेकंड के लिए फ़ोटो भी दिखाना चाहता हूँ कई सारी पाँच छः, तो वो आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद वीडियो को कंप्रेस करने का भी ऑप्शन है, ये देखिए, यानी वीडियो की क्वालिटी यदि ज़्यादा हो गई है, साइज़ ज़्यादा है, आप अपलोड करने में प्रॉब्लम है, नेट की प्रॉब्लम है, तो आप उसको कंप्रेस करके उसके साइज़ को कम भी कर सकते हैं। तो ये चार ऑप्शन आपको इसमें दिखाई देंगे।
एक आध फीचर हो सकता है आपको ना मिले, लेकिन मैक्सिमम फीचर जो आपके काम के हैं वो आपको इसमें मिल जाएंगे, जो आसानी से कर सकते हैं। अब मेन बात आती है एडिटिंग की। तो जो रिकॉर्डिंग के दो मेथड हो गए, एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग मतलब जो स्क्रीन पर दिख रहा है उसको हम रिकॉर्ड करें, दूसरा आपने हो सकता है मोबाइल से आप अपना फ्रंट कैमरा, वो कैमरा ऑन करके जो भी सेल्फी, जो भी स्टाइल में आप करना चाहें रिकॉर्ड कर लेते हैं, आपके मोबाइल में वीडियो होंगे तो उनको एडिटिंग करने की बात आती है। आप एडिट करके सीधे यूट्यूब में अपलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए बच्चों ये ऑप्शन होते हैं। देखिए आप इसमें, आप ध्यान से देखिए, ये देखिए नीचे आ रहा है, तो ये वीडियो मैंने खोल रखा है ऐप में, ये सामने देखिए वीडियो दिख रहा है, तो ये नीचे देखिए आ रहा है ट्रिम लिखा है। ट्रिम करना मतलब कोई एक्स्ट्रा पोर्शन है, कुछ चीज़ गलती हो गई वीडियो में काट के अलग करना है, या हम नहीं चाहते हैं कि ये दिखे तो ट्रिम कर सकते हैं। कट का ऑप्शन भी इसी में आ जाता है। उसके बाद स्पीड को बढ़ाना है, तेज़ी से आगे फॉरवर्ड करना है या लो स्पीड या नॉर्मल स्पीड में चलना है वो कर सकते हैं। कॉपी का ऑप्शन आता है। उसके बाद म्यूज़िक का, आप कोई म्यूज़िक या कुछ भी ऐड करना चाहें तो म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। यहाँ से वॉल्यूम का आता है कि वॉल्यूम आप कितना रखना चाहते हैं या साइलेंट कर देना चाहते हैं, जो वॉल्यूम है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये हो गया। फिर उसके बाद यहाँ टेक्स्ट का, तो टेक्स्ट का बच्चों इसमें ऑप्शन हो सकता है कि प्रो में आता है, फ्री वाले में ना आए तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। टेक्स्ट का आप अलग से भी उसमें वीडियो में कर सकते हैं, ज़रूरत है स्टार्टिंग में उसको इमेज मर्ज करके भी आप लिख सकते हैं। तो एक आध ऑप्शन जो कि फ्री वाला है तो एक आध ऑप्शन नहीं मिलेंगे, लेकिन मैंने बताया कि स्टार्टिंग के लिए ये बेस्ट सॉफ्टवेयर है, आप इससे शुरुआत कर सकते हैं। अब ये काफ़ी सारी चीज़ें, उसके बाद रेशियो और क्रॉप करना, आपने देखा होगा कि जैसे ये वीडियो दिख रहा है, अब इसके साइड का ब्लैंक दिख रहा है, बिल्कुल काला काला दिख रहा है, बीच में वीडियो दिखता है, तो वो सही से जब क्रॉप नहीं किया जाता है या रेशियो उसका ठीक नहीं रखा जाता है तो ये इस तरीके की प्रॉब्लम होती है। तो फुल स्क्रीन पर जो एचडी में वीडियो देखना है तो सिक्सटीन इस टू नाइन का रेशियो होता है जो कि रखा जाता है। रखेंगे तो पूरा फुल स्क्रीन पर वीडियो दिखेगा और जो ब्लैक स्ट्रिप जो दाहिने बाएँ या ऊपर नीचे आती हैं वो नहीं आएंगी। तो ये हम क्रॉप करके या रेशियो के द्वारा ये दोनों ऑप्शन यूज करके आप करेंगे तो हो जाएगा। वीडियो को रोटेट करना है या इमेज को रोटेट करना है तो रोटेट का भी ऑप्शन आता है। तो इसमें प्लस का जब सिंबल क्लिक करेंगे तो आपको ऐड करने का जो भी इमेज या फोटो जोड़ना चाहते हैं, मर्ज करना चाहते हैं तो वो ऑप्शन आता है। आप डाउनलोड करेंगे, शुरुआत करेंगे तो आपका अपने आप आ जाएगा। अब आप देखिए जैसे मैंने पीडीएफ अपने मोबाइल में खोल ली, अब ये सामने मेरा ये ऐप खुला हुआ है, तो ये देखिए इस ऐप पर मैं यहाँ पे इस तरीके सिंबल बन के आता है, इस पर क्लिक कर देंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरीके के एक दो तीन चार ये खुल करके आ जाएगा। तो ये पहला वाला जो होता है आपका, जैसे आप देख पा रहे हैं ये, तो ये इसको क्लिक कर देंगे तो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो तीन सेकेंड का थ्री टू वन इस तरह से चलेगा और स्क्रीन में जो भी होगा वो रिकॉर्ड करना शुरू कर देगा। इस वाले में जो बैग जैसा बना है टूल्स के लिए है, जैसे अभी मेरा कैमरा ऑन नहीं है फ्रंट का, तो इसमें क्लिक करेंगे तो कैमरा का ऑप्शन आएगा, पेंट ब्रश का आएगा जो आप रखना चाहते हैं या नहीं रखना चाहते। इस पर क्लिक कर देंगे तो होम पर चले जाएंगे जहां वीडियो सारे आपके सेव होंगे, बाकी सारी चीज़ें इंटरफेस होगा। यहाँ जाएंगे तो सेटिंग के लिए जैसे क्वालिटी कितना चाहिए, एफ पी एस कितना है, ये सारी चीज़ें साढ़े तीस का है, साठ का फ्रेम पर सेकेंड, ये इस तरीके की कई सारी चीज़ें रहती हैं।
और किस मेथड में आप ओरिएंटेशन क्या रखना चाहते हैं, लैंडस्केप या पोर्ट्रेट में, तो वो सारे सेटिंग में जा कर के आप कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन आते हैं। तो इस तरह से मान लीजिए रिकॉर्ड करना है तो इस पर रेड बटन, ये जो गोल दिख रहा है सर्कुलर रेड, तो इस पर क्लिक कर देंगे तो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है। तो ये ऑप्शन है टूल्स के, जो मैंने बताया स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, कैमरा, ब्रश या फिर फोटो अपनी मुझे देखना है, तो ये सारी चीज़ें इसमें इस तरह से आ जाती हैं। तो ये बच्चों आपने देखा, शुरुआत करने के लिए मैं ज़्यादा अब लंबा नहीं जाऊंगा, ना ज़्यादा टाइम लूँगा। ये इंस्टॉल करके आप उसकी एडिटिंग करके देखिए और डायरेक्ट आप वीडियो को एडिट करने के बाद आप क्लिक करेंगे, तीन डॉट बने होते हैं उसमें सीधे करेगा अपलोड टू यूट्यूब या फेसबुक, कहीं भी आप अपलोड सीधा कर सकते हैं। तो बच्चों ये था महत्वपूर्ण वीडियो। इस नए वर्ष में प्रत्येक छात्र छात्रा को, जो भी स्टूडेंट्स हैं या स्टूडेंट्स नहीं भी हैं, तो वो अपना यूट्यूब चैनल, अपनी क्रिएटिविटी को बाहर ला सकते हैं। कुछ आइडिया आपके दिमाग में है पढ़ाने का, आप पढ़ा सकते हैं। कुछ और अच्छा कोई आप मॉडल बना रहे हैं, कोई अच्छा काम आप कर रहे हैं, तो आप उसको वीडियो बना करके ज़रूर यूट्यूब चैनल बना करके अपलोड करिए। आपको, आप क्रिएटिविटी आपकी बाहर आएगी, आपके माइंड का विकास होगा और बहुत सारी चीज़ें आपको फ़ायदे इसके मिलेंगे जो हम आगे की वीडियो में चर्चा करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि समय पर सारे वीडियो आपको मिलते रहें। इस सीरीज़ में मैं आगे भी आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगा, क्या क्या आइडियाज़ हो सकते हैं, कोई स्टूडेंट किन किन आइडियाज़ पर अपने यूट्यूब चैनल बना सकते हैं। इसके अलावा और कौन से थंबनेल के बारे में भी मैं बनाऊंगा कि थंबनेल के लिए कैसे अच्छा थंबनेल बनाएं और कैसे उस थंबनेल को जो है तो हम जनरेट कर सकते हैं और किस तरह से सेटिंग होती है। आगे हम एक एक करके ज़रूर मैं बताता रहूँगा ताकि आप लोग इस दिशा में आगे बढ़ते रहें और हमारे छात्र छात्राएँ भी अन्य छात्र छात्राओं की तरह तरक्की करें, आगे बढ़ें। तो बच्चों ये था महत्वपूर्ण वीडियो। Thank you very much. आपका दिन शुभ हो।